राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय चार GyanKarmaSannyasYogo का श्लोक तेरह संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण चा तू तू के साथ में आधा र चातुर, फिर व के साथ आधा र वर, आधा अण है उसके साथ में य पूरा, और शब्द पूरा होने के बाद य पे अनुस्वार आधा में, तो वर्ण्यम चातुर्वर्ण्यम, वर नहीं करना, र आधा है, चातुर्वर्ण्यम। आगे म, म में अ मिक्स करेंगे मया, फिर श्री, श्री का अर्थ होता है उसको ब्रैकेट में समझा रखा स आधा, और री से ऋषि की जो नीचे मात्रा है वो है री से ऋषि की, तो उसको बोलेंगे श्री, एस आर आई। श्री के साथ आधा श षटकोण वाला श्रेष, और ट पूरे के साथ आधा म टम, श्रेष्ठम। पहला चरण रिपीट करते हैं, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम। दूसरा चरण देखेंगे, गुण, ण में अ मिक्स करेंगे गुण, क म के ऊपर आधा र, उसको क के साथ पढ़ेंगे कर, म में अ मिक्स करेंगे कर, म, विभा, ग श दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे विभा ग श, श में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, विभागशः। दूसरा चरण फिर से, गुण कर्म विभागशः। पहला और दूसरा चरण साथ में, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशः। तीसरा चरण देखेंगे अब, त पूरा, त के साथ आधा सतस और य में अ मिक्स करेंगे तस्य, क ता के ऊपर आधा र कर्ता, फिर र पूरा है र मपी, कर्ता र मपी, मा के ऊपर अनुस्वार आधा म माम। तीसरा चरण फिर से, तस्य कर्ता र मपि माम। चौथा चरण, वी के साथ आधा the with और आधे ध से धनुष के साथ यह पूरा विद्य, क ता के ऊपर आधा र कर्ता, फिर र पूरा है र में अ मिक्स करेंगे र, म पूरा, आधे व को य पूरे के साथ व्य, म व्य, और य पूरे के साथ आधा म यम, म व्ययम। चौथा चरण फिर से, विद्य कर्तारमव्ययम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, तस्य कर्ता रमपि माम विद्य कर्तारमव्ययम।
आधे और पूरे अक्षरों का बहुत ध्यान से उच्चारण करना है। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। चातुर्वर्ण्यं मया सृष्टम गुणकर्म विभागशः तस्य कर्तारमपि मां विद्य कर्तारमव्ययम्। एक बार फिर से। चातुर्वर्ण्यं मया सृष्टं गुणकर्म विभागशः तस्य कर्तारमपि मां विद्य कर्तारमव्ययम्। श्लोक का अर्थ देखेंगे। भगवान ने पिछले श्लोकों में बताया कि जो कर्म आप कर रहे हैं, उन कर्मों से अगर आप सिद्धि चाहते हैं, फल चाहते हैं, तो वो कर्म दिव्य नहीं रहते, उन कर्मों में मलिनता आ जाती है, वो कर्म पवित्र नहीं बन पाते। भगवान ने यहाँ पर पिछले श्लोकों में एक बात और बताई कि भगवान के जन्म और कर्म दोनों दिव्य हैं, लेकिन एक मनुष्य के पास में भगवान ने एक ऐसी चीज भी दी कि आपका जन्म तो दिव्य नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा जन्म गर्भ में नौ महीने धारण करने के पश्चात ही हो पाता है, लेकिन भगवान तो प्रकट होते हैं। लेकिन भगवान के कर्म दिव्य हैं, हम अपने कर्मों को भी दिव्य बना सकते हैं भगवान की तरह। कैसे? जो कर्म हम कर रहे हैं उसमें फल की इच्छा न करके। तो इन कर्मों को दिव्य कैसे किया जा सकता है, इन कर्मों में पवित्रता कैसे लाई जा सकती है, उसको भगवान आज के श्लोक में बताएंगे। चातुर्वर्ण्यम यानी चारों वर्णों की, मया, मया यानी मुझसे, शिष्टम रचना की गई है। तो मेरे द्वारा चार वर्णों की रचना की गई है। किस आधार पर? गुण कर्म, गुण और कर्म के विभागश विभाग पूर्वक। तो गुण और कर्म के विभाग पूर्वक मेरे द्वारा चार वर्णों की रचना की गई है। कौन से चार वर्ण? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तस्य यानी उसका, किसका? जो भगवान अपनी सृष्टि की रचना के बारे में बता रहे हैं, उस कर्म के लिए बोल रहे हैं। तस्य कर्ता र, कर्ता र और मपी का जो म है उसका आधा म कर्तारम, कर्तारम यानी कर्ता होने पर, और म में जो अ मिक्स किया था, मपी में म में अ मिक्स किया, अपी यानी भी, तो कर्ता होने पर भी, किसका कर्ता? सृष्टि की रचना जो भगवान ने चार वर्णों की रचना की, तो भगवान उसके क्या हो गए? कर्ता हो गए, उस कर्म को करने वाले हो गए। लेकिन उस कार्य का कर्ता होने पर भी विद्य, विद्या में विद्धि शब्द हुआ और य में जो अ मिक्स किया था उसको आगे ही लेंगे। विद्या यानी हो गया जान। फिर विद्या कर्तार, करतार। तो अ, य का जो य में जो अ मिक्स किया था उससे क्या बन गया? अकर्तार। और मव्ययम का आधा में ले लो तो अकर्तारम, यानी अकर्ता जान। और म में जो अ मिक्स किया था मव्ययम में आधा म तो अपन ने अकर्तार के साथ जोड़ लिया, और म में जो अ मिक्स किया उससे बन गया अव्ययम, यानी अविनाशी। तो अविनाशी यानी कौन? भगवान स्वयं के लिए बोल रहे हैं कि इस अविनाशी परमेश्वर को तू अकर्ता ही जान। तो पूरा अर्थ भगवान ने क्या बताया अर्जुन को इस श्लोक के माध्यम से कि मेरे द्वारा चार वर्णों की रचना गुण और कर्म के आधार पर की गई। चार वर्ण कौन कौन से? ब्राह्मण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इस तरह से इस कार्य को करने के कारण भगवान उसके क्या हो गए? कर्ता। लेकिन फिर भी भगवान क्या बोल रहे हैं अर्जुन को? इस सृष्टि रचना के कार्य का कर्ता होने पर भी तू मुझ इस अविनाशी परमेश्वर तत्व को क्या जान? अकर्ता ही समझ, अकर्ता ही जान। अब भगवान ने ये तो अर्जुन को कह दिया कि चारों वर्णों की रचना भले ही मेरे द्वारा की गई, परंतु इस कार्य का तू मुझे कर्ता होते हुए भी अकर्ता जान। पर क्यों अकर्ता जान? क्यों भगवान का ये कर्म दिव्य है? क्यों इसमें कोई मलिनता आई नहीं? इसको भगवान आने वाले आगे वाले श्लोक श्लोक नंबर चौदह में बताएंगे। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं। नारायण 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 नारायण।